जय हिंद to all my respected aspirants on behalf of Goyala Classes मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसा कि हमारा जो HCS का जो एक मींस राइटिंग चल रहा है, जिसमें हमने स्टार्टिंग में कोशिश की है जो भी previous year question हैं वो आपके साथ डिस्कस किए जाए। कारण है, बहुत बार देखा जा रहा है कि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं और कारण ये भी है कि उससे हमें जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं वो मिल जाते हैं, क्योंकि जो हम आपको तैयारी कराते हैं, जो भी पूछे गए मुद्दे हैं, टॉपिक्स हैं, उसकी एक होलिस्टिक तैयारी यानी कि संपूर्ण तैयारी करा देते हैं, जिससे कि कहीं से भी कोई प्रश्न आएगा तो इजीली आप उसका आंसर दे पाए, राइट। तो आइए देखते हैं आज का जो क्वेश्चन है, जो प्रश्न है वो क्या है। प्रश्न है कि जो commercialisation of agriculture in India है ड्यूरिंग कॉलोनियल रूल, उसका क्या इंपैक्ट पड़ा है, क्या परिणाम पड़ा है भारत की जो आर्थिक व्यवस्था है उस पर, राइट। तो देखिए यहाँ पर जो कीवर्ड है, मैंने हमेशा कहा है आपने मीन्स राइटिंग में पहला स्टेप आपने कीवर्ड ले लेना है। जैसे देखिए मैं मीन्स राइटिंग कर रहा हूं तो मैं क्या करूंगा, यहां पर जो पूछा है वो पूछा है एक कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर। तो मैंने जब ये कीवर्ड देखा तो मेरे माइंड में पॉइंट आ जाना चाहिए कि इन्होंने कैसे, जो कमर्शियलाइजेशन था वो क्या था। जैसे नंबर वन कि इंडस्ट्री को कभी बढ़ावा नहीं दिया। जो दादा भाई नारोजी थे उन्होंने एक बुक लिखी थी poverty and un British rule in India, उसका एक चैप्टर था ड्रेन ऑफ वेल्थ। तो इस तरह के कुछ पॉइंट्स मेरे माइंड में आ जाने चाहिए, जिससे कि जब मैं मीन्स राइटिंग करूं तो उन पॉइंट्स को एक सीरीज में, एक श्रृंखला में उनको रख सकूं, राइट। तो इस तरह का आपका पहला स्टेप होता है मीन्स राइटिंग में, राइट। चलिए आइए अब शुरू करते हैं। तो इसका जो हम शुरू करेंगे उसका एक सीरीज में आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहले हम बैकग्राउंड देखेंगे। नंबर वन स्टेप हमारा बैकग्राउंड रहेगा, जिसमें हम ये देखेंगे कि जैसे आ, क्या कारण था कि जो ब्रिटेन वाले थे वो भारत की तरफ रुख कर रहे थे ज्यादा कच्चे माल के लिए, जो रॉ मटेरियल है भारत की तरफ आ गए थे। इसका एक कारण है, वो है जो अमेरिका में जो सिविल वॉर की जो शुरुआत हो गई थी 1860 के आसपास, वहां से हम शुरू करेंगे। तो बैकग्राउंड में हम ये देखेंगे जो अमेरिकन सिविल वॉर है उसको देखेंगे, जिस वजह से क्या होता है कि अमेरिका से आप कच्चा माल ला नहीं पा रहे हैं, तो इनको कोई विकल्प यानी कि ऑल्टरनेटिव चाहिए था, तो तब ये भारत की तरफ आते हैं, राइट, ज्यादा। नेक्स्ट हम देखेंगे फिर जो इनकी जो ये नीतियां थी कमर्शियलाइजेशन के लिए, उसके जो ब्रिटिशर्स थे उनके क्या उद्देश्य थे, क्या एम था, राइट। थर्ड हम देखेंगे कि इसका क्या परिणाम पड़ा, जो भी इन्होंने नीतियां अपनाई रिलेटेड टू कॉमर्स, तो उसका क्या परिणाम हुआ, राइट, वो भी हम देखेंगे थर्ड स्टेप पे। और जो चौथा स्टेप है हमारा, वो हमारा होगा कंक्लूजन, जो हम कंक्लूजन देखेंगे। तो इन चार स्टेप्स में हम हमारा मीन्स राइटिंग करेंगे। चलिए <clears throat> माफ कीजिएगा, चलिए देखिए स्टार्टिंग करने से पहले कोड देखिए, और यहां पर आप देखेंगे मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। देखिए जो भी ज्ञान है, अगर एक, एक फैक्ट्स के आधार पर बात की जाए तो हम कह सकते हैं भारत से ही निकला है। कैसे देखिए, 19वीं शताब्दी में स्वामी विवेकानंद द्वारा पहले ही ये बात बोल दी गई थी कि जैसा तुम सोचोगे वैसा ही बन जाओगे, जैसा तुम सोचोगे वैसा ही बन जाओगे। खुद को निर्बल सोचोगे तो निर्बल हो जाओगे, खुद को सफल मानोगे तो सफल हो जाओगे। यानी कि जो भी आप सोचोगे, जो माइंड में अपने आप अपने प्रति जो धारणा रखोगे वही आप हो जाओगे। अब यही बात 21वीं शताब्दी में एक बुक आती है जोसेफ मर्फी की, जो बात करती है the power of subconscious mind, यानी कि जो आप माइंड में रखेंगे वही आप हो जाएंगे। अगर जिस जिसने ये बुक पढ़ी है तो आपको पता चलेगा इसमें कहा गया है कि जो भी आप अपने बारे में सोचेंगे आप वही बन जाएंगे, राइट। तो देखिए 19वीं शताब्दी में भारत का विचार आज 21वीं शताब्दी में किसी विदेशी के नाम से बिक रहा है। तो ये एक, एक देखिए इसे कहते हैं प्रचार की कमी हो जाना। उस समय उतना मीडिया नहीं था, पर विचार जो मूल विचार है वो भारत का ही था, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला कि हम बैकग्राउंड देखेंगे, और जो बताने से पहले मैं देखूं, बताना चाहता हूं कि जब मैं कॉपी चेक कर रहा था तो आप बैकग्राउंड में बहुत पीछे चले जाते हैं, इतना पीछे नहीं जाना है, राइट, बहुत ज्यादा पीछे नहीं जाना है। आइए शुरू करते हैं। तो यहां पर देखिए हुआ क्या था कि जो एक अमेरिकन सिविल वॉर, अब ये अमेरिकन सिविल वॉर क्या था इसके लिए अलग टॉपिक बनाएंगे जब आपको वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ाई जाएगी, उसमें मैं आपको डेप्थ दूंगा। फिलहाल इतना याद रखेंगे, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका यानी कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में एक लड़ाई हो गई थी। लड़ाई का कारण था अब्राहम लिंकन की एक नीति। देखिए ऐसा था, अगर मैं उत्तरी अमेरिका की बात करूं, वहां पर पूंजीवाद स्थापित था, इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रहा था, पूंजीवाद था, कैपिटलिज्म था। वहीं पर मैं दक्षिण अमेरिका, अमेरिका में आऊं तो वहां पर जो इकोनॉमी थी उनकी एग्रेरियन थी। एग्रेरियन का मतलब होता है ज्यादा वो निर्भर थे एग्रीकल्चर पे। अब समस्या क्या है देखिए, एग्रीकल्चर में चाहिए हमें स्लेव्स यानी कि गुलाम चाहिए, लेबर्स चाहिए, मजदूर चाहिए, और कैपिटलिज्म, जो कैपिटलिज्म होता है वहां पर हमें मशीन चाहिए। तो देखिए यहां से समस्या क्या हुई, जो उत्तरी अमेरिका था वो जो लेबर्स हैं, जो मजदूर हैं, उनके विरुद्ध था, यानी कि वो मजदूरों को जो हमारे अधिकार होते हैं वो दिलाने के पक्ष में था। पर जो दक्षिणी अमेरिका था वो नहीं चाहता था कि जो लेबर्स हैं, जो मजदूर हैं, उनको अधिकार दिए जाएं। अगर उनको अधिकार दिए जाएंगे तो वो लेबर तो रहेंगे ही नहीं, गुलामी स्वीकार नहीं करेंगे। तो Abraham Lincoln anti slavery republic committee के थे, पार्टी के थे। तो उनकी नीति ऑब्वियसली लेबरों को, जो भी लेबर्स हैं उनको अधिकार दिलाने के लिए थी। तो इसीलिए 1861 में एक लड़ाई हो जाती है between North America and South America, right, जिसमें एक समटर का फोर्ट होता है, फोर्ट ऑफ समटर, वहां पर बम फेंक दिए जाते हैं दक्षिण अमेरिका द्वारा, फिर नॉर्थ अमेरिका उसका रिटेलिएट करता है, फिर लड़ाई होती है। अब देखिए जब ये लड़ाई होती है अब क्या है, ज्यादातर जो ब्रिटेन है, एक समय जो अमेरिका है वो ब्रिटेन की कॉलोनी था, राइट। 1789 के आसपास जो था, अ, अमेरिका एक तरह से पूरी तरह आजाद हो गया। तो 1789 मैंने क्यों कहा है उसके लिए भी अलग वीडियो बनाएंगे, क्योंकि उनका कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था, तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि पूरी तरह से आजाद अमेरिका 1789 के आसपास हुआ था। फिर भी जो रॉ मटेरियल्स थे वो ब्रिटेन अमेरिका से ले रहा था, खासकर मैं कॉटन की बात कर रहा हूं, ठीक है। अब देखिए लड़ाई छिड़ गई है कहां, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में। अब लड़ाई में कहां से सामान मंगवाया जाएगा, अराजकता फैल गई है, एनार्की फैल गई है। तो ब्रिटेन अब जो अपना पूरा सामान है अब वो विकल्प ढूंढेगा। तो इसका परिणाम ये हुआ कि कहीं ना कहीं अब उन्हें अपनी एशिया की सबसे बेस्ट कॉलोनी दिखती है और सबसे बेस्ट कॉलोनी उनके लिए है भारत, राइट। और देखिए जो ये युद्ध है अमेरिकन सिविल वॉर, उसको याद करने का एक तरीका है। अगर आप, जब मैंने आपको पॉलिटी पढ़ाई है उसमें एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, वो वीडियो आप देख सकते हैं हमारे पोर्टल पे है। वहां पर आप देखिएगा मैंने आपको इंडियन काउंसिल एक्ट सिखा रखे हैं, बता रखे हैं। तीन तरह के इंडियन काउंसिल एक्ट थे, 1861, 1892 और 1909। तो 1861 यानी कि पहला इंडियन काउंसिल एक्ट जब बना उसी वर्ष अमेरिकन सिविल वॉर भी शुरू हुई है। तो याद करने के लिए आप ये लिंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। इंडियन काउंसिल एक्ट पहला और वहीं पर अमेरिकन सिविल वॉर छिड़ा, छिड़ा 1861 तक। 1861 में वॉर शुरू होता है और कब तक चलता है ये, 5 वर्षों के लिए, 1865। 5 वर्ष इसलिए बोले हैं, 1861 को भी हम काउंट करेंगे, राइट। तो इस दौरान क्या हुआ, अब एक ही विकल्प बचा है, अ, ब्रिटेन के पास, वो है भारत, राइट। अब जो भी आर्थिक नीतियां हैं वो किस तरफ आएंगी, भारत की तरफ। तो ये एक हिस्टोरिकल, अ, बैकग्राउंड हमने समझा कि क्यों अब भारत की तरफ ज्यादा जो आर्थिक नीतियां हैं, जो वाणिज्यिक नीतियां हैं वो अपनाई जाएंगी, राइट। आगे देखते हैं। अब देखिए आपको पता है कि जो ब्रिटेन है वहां पर इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा था। तो जैसा कि आपने देखा बैकग्राउंड हमने समझ लिया है और अमेरिकन सिविल वॉर से हमने ये बैकग्राउंड को लिया है, राइट। अब हम देखेंगे इसमें जो उद्देश्य था, जो भी एम था, जो ये कमर्शियलाइजेशन से रिलेटेड जो भी पॉलिसीज बनाई जाएंगी उसका उद्देश्य क्या था, राइट। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए यहां पर देखिए जो उद्देश्य है उसमें हमें ये दिख रहा है, क्योंकि जब हम बात करेंगे ये 19वीं शताब्दी के स्टार्टिंग की, आई रिपीट, नाइनटीन्थ सेंचुरी के स्टार्टिंग की बात करेंगे तो हमें ये दिखेगा कि भारत में कोई ऐसी इंडस्ट्रीज, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज नहीं थी। यानी कि अगर इकोनॉमी वाइज में इसको बोलूं तो भारत की जो इकोनॉमी थी वो एक प्राइमरी सेक्टर पे निर्भर थी, राइट। सेकेंडरी सेक्टर नहीं था, ना के बराबर था, राइट। तो, अ, हम कह सकते हैं कि अब क्या था कि जो रॉ मटेरियल है वो ज्यादातर लिया जाएगा ब्रिटेन के खुद के इंडस्ट्रीज के लिए। जो भी नीतियां बनाई जाएंगी उसमें ज्यादातर जो प्रायोरिटी दी जाएगी वो रॉ मटेरियल यानी कि कच्चे माल को दी जाएगी, राइट। तो यही बात यहां पर लिखी है, राइट। क्योंकि अगर इंडस्ट्रियल सेक्टर की बात की जाए तो कहीं ना कहीं जो भारत था वो ब्रिटेन, फ्रांस, बेल्जियम इन सबसे बहुत पीछे था, और यहाँ इन देशों में खासकर इन यूरोपियन कंट्रीज में इंडस्ट्रियलाइजेशन काफी अच्छे स्तर पर फैल रहा था, राइट। आगे देखते हैं। अब देखिए यहां पर इस बात का ज्यादा ध्यान दिया गया क्योंकि यहां पर जो आधार है वो है कॉमर्शियलाइजेशन, और कॉमर्शियलाइजेशन का मतलब होता है मुनाफा, प्रॉफिट। अब देखिए यहां पर जो किसान है जो पहले ऐसी फसल उगा रहा था जो भारत के जो लोग हैं, भारत की जो जनता है या जो शासक हैं भारत के, उनका जो पेट है वो भरा जाए, राइट। यानी कि वो कंजम्पशन के लिए बनाई जा रही थी, जितनी भी फसलें थी उगाई जा रही थी वो फॉर द कंजम्पशन उगाई जा रही थी, यानी कि उसमें जो प्रॉफिट है उसको कम प्रायोरिटी दी जाती थी। परंतु अब जो ब्रिटिशर्स हैं उनकी जो पॉलिसीज होगी उस पर ये इस बात पे ज्यादा ध्यान दिया जाएगा कि ब्रिटेन में क्या चाहिए, यूरोपियन कंट्रीज में क्या चाहिए, क्योंकि ब्रिटेन क्या करता था, भारत से रॉ मटेरियल लेता था, अपनी इंडस्ट्रीज को भी प्रोवाइड करता था, क्योंकि उनकी जो भूखी मशीनें थी, ये लाइन देखिएगा, भूखी मशीनें थी, उनको कच्चा माल चाहिए था तो रॉ मटेरियल प्रोवाइड करेगा, और कुछ रॉ मटेरियल वो अदर यूरोपियन कंट्रीज को भी बेचता था, उसमें भी मुनाफा कमाता था। तो यहां से हमें देखिए जो मैंने बात बताई यहां पर लिखी हुई है, आप देख पा रहे होंगे कि could fetch cash commercial gain, यानी कि मुनाफा हो पाए ब्रिटिश को इन द यूरोपियन और अमेरिकन मार्केट, यानी कि जो भी इन्होंने मार्केट कैप्चर करी थी यूरोप और अमेरिका में, वहां पर ये मुनाफा कमा पाए ये इस कच्चे माल से, राइट। और कच्चा माल कहां से लेंगे? भारत से, राइट। आगे देखते हैं। और देखिए मैंने अभी बताया कि एक होती है कैश क्रॉप। कैश क्रॉप को आप ऐसे समझ सकते हैं, इनकी मार्केट में डिमांड बहुत होती है, ये उगाई ही इसलिए जाती हैं कि इनको बेचा जाए, ना कि इनको कंज्यूम खाया जाए। जैसे आपकी जो इंडिगो होता है, राइट, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, जैसे टी हो गया, कॉफी हो गया, तो ज्यादातर ये इसलिए उगाई जाती है कि इनसे प्रोडक्ट बनाया जाए और उसको बेचा जाए। अब इसीलिए ज्यादा जो ब्रिटिशर्स की जो नीतियां थी वो इस कैश क्रॉप की तरफ ज्यादा गई, राइट, कैश क्रॉप की तरफ, क्योंकि मेन इनका काम है व्यापार करना यूरोपियन कंट्रीज में, राइट, और अमेरिकन कंट्रीज में, राइट, किसका? ब्रिटेन का। तो ज्यादा तवज्जो कहां दिया गया? कैश क्रॉप्स में। अब देखिए यहां पर ज्यादातर अब क्या हो रहा था कि बहुत सारे जो नियम बनाए जा रहे थे, क्योंकि आप अच्छी तरह जान, जानते हैं कहीं ना कहीं जो ये ब्रिटिशर्स थे जो एक व्यापारी के रूप में आए थे after the battle of Buxar, जो कि 1764 में हुआ था, उसके बाद इनके पास कहीं ना कहीं कुछ राजनीतिक शक्तियां भी आ गई। और देखिए सिंपल सी बात है, जहां आपके पास राजनीतिक शक्तियां आती हैं तो आपके पास कहीं ना कहीं सारी शक्तियां आ जाती हैं। कहने का क्या तात्पर्य है मेरे कि राजनीतिक शक्ति के द्वारा आप नियम कानून बना सकते हैं और उसके बाद आप जो आर्थिक नीतियां होती हैं उनको अपने स्वार्थ बेनिफिट, अपने स्वार्थ के अनुसार मोड़ सकते हैं। तो जहां इनके पास राजनीतिक शक्ति आ गई है, और अब तो हम बात कर रहे हैं लगभग 1860 के आसपास की, यानी कि इनको राजनीतिक शक्ति लिए हुए 100 वर्ष पूरे हो चुके हैं, तो कभी कहीं ना कहीं इनका काफी दबदबा हो गया था। तो इनकी जो भी राजनीतिक नीतियां थी उसमें ज्यादातर ये क्या करते थे कि कॉमर्शियल क्रॉप्स को उगाया जाए, जैसे कि मैंने बताया, जिसको सीधे बेचा जा सके, और ये ज्यादातर सारा कौन कितना उगाएगा, किस तरह से उगाएगा, क्या टैक्स देगा, क्या सब जितने भी नियम हैं वो कौन तय करता था, इंग्लिश, क्योंकि इनके पास क्या है, राजनीतिक शक्ति। अब जूट, जूट को भी काफी तवज्जो दिया गया, क्योंकि जूट से कहीं ना कहीं काफी प्रोडक्ट बनते हैं, आप देख रहे होंगे इस तरह से आज भी आपको दिखते हैं। तो जूट भी कहीं ना कहीं एक कॉमर्शियलाइजेशन की तरह ज्यादा इस्तेमाल होता था जूट, तो जूट को भी बढ़ावा दिया गया, यानी कि किसानों से कहा जा रहा है कि आप जूट ज्यादा उगाओ, राइट, इंडिगो ज्यादा उगाओ, इस तरह के, चाहे आप गेहूं चावल को ना उगाओ। तो देखिए इससे जो लंबा परिणाम क्या आएगा, लॉन्ग टर्म इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा कि कहीं ना कहीं आगे चल के भूखमरी आ सकती है, राइट, वो हम आगे देखने वाले हैं, तो ये बात याद रखेंगे। अब देखिए इन्होंने एक चीज और किया था, भारत में जब ब्रिटिशर्स आए थे तो उससे पहले ये देखा गया था कि बार्टर सिस्टम चलता था। बार्टर सिस्टम आप जानते हैं, जैसे आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे, जैसे एक, एक आदमी है और एक औरत है, वो एक्सचेंज कर रहे हैं और इसमें एक्सचेंज होता है ऑफ द कमोडिटी, यानी कि आपने कहा मुझे तुम्हारा ये एक प्रोडक्ट अच्छा लग रहा है, जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल कोई भी प्रोडक्ट आप ले लीजिए, जैसे यहाँ पर चिकन और फिश लिया गया है, तो इसका आदान प्रदान, जिसके पास फिश है वो कह रहा है मुझे चिकन मिल जाए, और जिसके पास चिकन है वो कह रहा है फिश मिल जाए, तो इसे बार्टर सिस्टम कहते थे, राइट। पर ब्रिटिशर्स की नीतियों में अब बार्टर सिस्टम खत्म हो गया है, अब आ गया है कि पेमेंट दिया जाएगा जो वर्तमान में चल रहा है, यानी कि कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स को आप कह सकते हो ये जिम्मेदार हैं जो आज बार्टर सिस्टम आपको नहीं दिखता है, राइट, औपचारिक रूप से ऑफिशियली आपको बार्टर सिस्टम नहीं दिखता है, राइट। तो इसके पीछे जो कारण है वो ब्रिटिशर्स है। अब देखिए ये जो सिस्टम बदलने से क्या हुआ, अब देखिए बार्टर सिस्टम से क्या होता था कि प्रोडक्ट के बदले प्रोडक्ट लिया जा रहा है और उसको तोला जाता था, मेजरमेंट किया जाता था, तो कहीं ना कहीं बराबर होता था, राइट। अब परंतु कैश में क्या हो जाता है, कैश में चलती है अपनी इकोनॉमी चलती है, यानी कि जो डिमांड एंड सप्लाई के कॉन्सेप्ट होते हैं वो चलने लग जाते हैं, राइट। मानते हैं पैदावार बहुत ज्यादा हो गई है तो कहीं ना कहीं उसका मूल्य, अगर मांग कम है और उसकी सप्लाई ज्यादा है तो मूल्य कम हो जाता है और इसी का उल्टा हो जाता है, राइट। यानी कि सप्लाई कम हो गई है, मांग ज्यादा है तो मूल्य बढ़ जाता है। और उसमें एक और फैक्टर काम करता है कि राजनीतिक शक्ति जिसके पास है वो उस हिसाब से मूल्य तय कर देता है, राइट। तो जब ये बार्टर सिस्टम हटके, जब ये जो वर्तमान में जो चल रहा है जिसमें आप पैसे के बदले कमोडिटी लेते हैं, तो ये कहीं ना कहीं ज्यादा कंट्रोलेबल हुई ब्रिटिशर्स के एंड में, यानी कि वो ज्यादा कंट्रोल कर पा रहे थे, नीतियां बना रहे थे कि इतना कर देना पड़ेगा, इतना टैक्स देना पड़ेगा, राइट। प्रोडक्ट में तो नहीं कह सकते ना कि आप एक मछली दे रहे हो तो इसके साथ आपको आधी मछली और काट के देनी पड़ेगी, फिर तो वो यूजफुल ही नहीं है, राइट। पर टैक्स तो ऐसा है कि आप टैक्स लगा सकते हो। तो मुझे उम्मीद है आप मेरी बात समझ गए हैं कि कहीं ना कहीं इसको चेंज करने के पीछे, ये बार्टर सिस्टम को चेंज करने के पीछे ब्रिटिशर्स का उद्देश्य था कि वो कंट्रोल कर पाए, राइट, महंगाई को कंट्रोल कर पाए, राइट। और खासकर वो महंगाई बढ़ाते ही थे, राइट, टैक्स बढ़ा देते थे, राइट, जिससे कि जो भी व्यक्ति है वो जो गेहूं चावल है वो उगा रहा है तो उसको उतना फायदा नहीं होता था, वहीं उसको कमर्शियल जो क्रॉप्स हैं, जो कैश क्रॉप है वो उगाता था तो उसको वहां फायदा होता था as per the policies of the Britishers, right. आगे देखते हैं, अब ये इंपॉर्टेंट है, जो भी लैंड टेन्योर्स थे, जैसे कि आपने पढ़े होंगे मॉडर्न हिस्ट्री में हम पढ़ते हैं, जैसे परमानेंट लैंड सेटलमेंट जो कॉर्नवालिस लाए थे 1793 में, वैसे ही रैयतवारी है, महलवाड़ी है, ठीक है, उसके अभी हम डेप्थ में नहीं देखेंगे, ऑलरेडी मैं उसको पढ़ा चुका हूं, आप मेरे लेक्चर्स चेक कर सकते हैं। तो इनके द्वारा क्या हुआ, कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ होने लगी आर्थिक आधार पर। कैसे, अभी मैं बता रहा हूं आपको। देखिए इसमें क्या होने लगा कि जो परमानेंट लैंड सेटलमेंट के लैंड सेटलमेंट के द्वारा क्या हुआ कि जमींदारी आने लगी। देखिए पहले जो मनसबदारी थी, मनसबदारी में जो लैंड ओनर होता था, जो भूमि का मालिक होता था, उसे हम जागीरदार कहते थे। ध्यान से सुनेंगे मेरी बात, उसे हम क्या कहते थे, जागीरदार। जागीरदार के पास क्या एक विशेषता होती थी, वो उसके पास जमीन तब तक ही रहती थी जब तक वो पद में है। जहां वो रिटायर हुआ वो जमीन उसे राज्य को वापस करनी होती थी। वहीं पर जमींदार जो ये ब्रिटिशर्स लाए थे जमींदारी, इसमें क्या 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 दिया गया, मालिकाना हक। तो यहां से हम क्या सीखे, जागीरदारी में मालिकाना हक नहीं मिलता था, ओनरशिप नहीं मिलती थी, और जमींदारी में ओनरशिप मिली। अब जहां आपको ओनरशिप मिल गई, जमीन की ओनरशिप, आपको मालिकाना हक मिल गया, तो आप अपनी जमीन को एक ट्रेडिंग की तरह, एक व्यापार के रूप में इस्तेमाल कर सकते थे, अर्थात आप उसको खरीद बेच सकते थे।
अब इस खरीद बेचने के चक्कर में क्या होता था कि मान लेते हैं आपके पास जमीन है, ठीक है, आप मालिक बन गए हैं, तो मैंने आपको एक बहुत अच्छा ऑफर दिया, मैंने कहा आपकी जो जमीन की मार्केट वैल्यू है वो एक करोड़ है, काल्पनिक है उदाहरण, एक करोड़ है, मैं आपको दो करोड़ दे रहा हूं, तो आप एक दफे इसको बेच दोगे क्योंकि आपको तो मुनाफा हो गया। अब मैंने आपको दो करोड़ दिए हैं, अब मैंने आपको दो करोड़ दिए हैं, तो मैं क्या करूंगा, अब दो करोड़ वसूलूंगा अभी तो सही, तो मैं क्या करूंगा, कोशिश करूंगा कि कैश क्रॉप को ज्यादा उगाया जाए, यानी कि जो मेरे अंडर जो फार्मर्स हैं, जो पीजेंट्स हैं, जो किसान हैं, उन पे मैं फोर्स करूंगा कि मुझे किसी भी हालत में, क्योंकि मैंने तो दो करोड़ रुपए खर्च कर रखे हैं, तो किसी भी हालत में आप ऐसी फसल उगाइए जिससे मुनाफा है, जो ब्रिटिशर्स को चाहिए। तो इस तरह से भी देखिए ब्रिटिशर्स का दिमाग देखिए, जागीरदारी को बदलकर जमींदारी लाए, फायदा उनका किसमें हुआ, commercialisation of the crops, right. तो ये बात यहां पर उठाएंगे। देखिए ऐसे ऐसे पॉइंट्स अपने मेंस में जरूर लिखने हैं, मैं एक आसान शब्दों में आप तक ये बात पहुंचा देता हूं जिससे कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो। अब देखिए यहां पर लिखा हुआ है, जो भी बात की गई है कि ब्रिटिशर्स क्या करते थे, it was introduced under the coercion of the British not to incentive peasantry at large. देखिए इसमें क्या कहते थे, मैंने एक बार भी बताया आपको कि इसमें ये जो बात बता रखी है वो ये बता रखी है कि जो ब्रिटिशर्स होते थे वो उनके पास राजनीतिक शक्ति थी, मतलब वो कानून बना सकते थे, तो और खासकर दीवानी मामलों में तो उनके पास पूरी शक्ति थी। दीवानी मामले यानी कि जो टैक्स वाली बातें होती हैं दीवानी मामलों में आती है, सिविल राइट्स में आती है, सिविल केसेस में आती है। तो यहां पर क्या है कि इनकी एक नीति रहती थी कि जो अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई जमींदार कैश क्रॉप उगाएगा तो उसको काफी अच्छा इंसेंटिव यानी कि अलग से प्रॉफिट दिया जाएगा। तो ये इसमें बता रखा है जो मैंने आपको सिंपल वे में बता दिया। तो इस वजह से भी क्या होता था, जो जमींदार होता था वो ज्यादा कैश क्रॉप की तरफ भागता था, राइट। अब देखिए इन नीतियों की वजह से एक इनइक्वालिटी आने लगी। यहां पर आप दिख रहे होंगे अलग-अलग इनकम आने लगी। जैसे इनइक्वालिटी मतलब अलग-अलग आर्थिक स्थिति समाज में, आर्थिक स्थिति समाज में, जैसे खासकर ये पूंजीवाद जहां होता है वहां पर देखा जाता है कि जो गरीब होता है वो बहुत गरीब हो जाता है और जो अमीर होता है वो बहुत अमीर हो जाता है। कहां? पूंजीवाद में। वहीं समाजवाद में ज्यादातर लोग इक्वल रहते हैं ज्यादातर, क्योंकि समाजवाद में जो राज्य का हस्तक्षेप होता है, राइट। अब देखिए यहां पर क्या हो रहा है कि जो भी नीतियां हैं इनकी ब्रिटिशर्स की, उसमें जैसे कि मैंने आपको बताया कि जमींदारी बदल, जमींदारी में डाल दिया गया, यानी कि ओनरशिप दे दी है। ओनरशिप यानी कि मालिकाना हक पूंजीवाद में मिलता है। तो जहां आपको मालिकाना हक मिल गया तो आप उसके मालिक हैं, तो आप मुनाफे के लिए बहुत काम करने लग जाते हैं क्योंकि आप मालिक हैं। तो हुआ क्या कि अब हर कोई तो जमीन ले नहीं सकता था ना, तो जिसने जमीन ली वो उसने शोषण बहुत किया, और जिसने शोषण किया वो बहुत अमीर हो गया। I repeat, जिसने शोषण किया वो बहुत अमीर हो गया और जिसका शोषण हुआ वो बहुत गरीब हो गया। तो ये जमींदारी लाने की वजह से जो परमानेंट लैंड सेटलमेंट कॉर्नवालिस लाए थे, इसकी वजह से क्या हुआ, अमीर बहुत अमीर हो गया, गरीब बहुत गरीब हो गया। तो ये बात यहां पर उठाई है, राइट। नेक्स्ट, अब रिच जो होते थे, जो अमीर होते थे, जमींदार उस समय अमीर होते थे, देखिए इनको तो लालच होता था, क्योंकि इनके लिए पैसा जो होता था वो सिर्फ खाने के लिए नहीं होता था, इनके लिए पैसा होता था अपनी जो ऐशो आराम है उसको पूरा करना। और जब आदमी ऐशो आराम में चला जाता है तो उसको कहीं ना कहीं पैसा ज्यादा चाहिए, और जब उसको पैसा ज्यादा चाहिए तो वो कहीं ना कहीं गलत का ही साथ देता है, कैपिटलिज्म का साथ देता है। तो इसीलिए जो रिच था वो बहुत ज्यादा रिच हो गया, राइट। तो यहीं पर देखिए जितनी भी नीतियां होती थी वो रिच जो होते थे, जो अमीर होते थे, उनके ही पक्ष में होती थी। इसीलिए जमींदार, आपने देखा होगा जितने भी जमींदार थे, यानी कि ये राजा रजवाड़े जो थे, आपने देखा होगा कि जब जो भी मुद्दा आया, जैसे मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को उठाऊं, आपने देखा होगा वहां पर एक संघ यानी कि संघवाद का एक सिद्धांत दिया गया, फेडरेशन का, परंतु जो राजा रजवाड़े थे इन्होंने कभी चाहा ही नहीं, और सही बताऊं तो राजा रजवाड़े कभी चाहते नहीं, नहीं थे वो आजाद हो, राइट। वो हमेशा ब्रिटिशर्स के पक्ष में थे, राइट। तो इसीलिए तो ब्रिटिशर्स इतना शासन कर पाए हमसे, हम, हम पे, राइट। आगे देखेंगे एक्सप्लोइटेशन ऑफ पुअर। अब आप समझ गए होंगे, ये तो ऑब्वियस सी बात है, आप समझ गए होंगे, क्योंकि यहाँ पर पूंजीवाद चल गया था, मालिकाना हक दे दिया गया था, जमींदारों ने क्या किया, जो किसान थे उनका काफी शोषण किया, क्योंकि उनको चाहिए था मुनाफा, और अच्छा मुनाफा वो तभी कमा सकते थे जब शोषण था। और, और जो राजनीतिक जितनी भी शक्तियां हैं वो तो ब्रिटिशर्स के पास हैं ऑलरेडी, वो किसके पक्ष में है, पूंजीवाद के। उनको भारत से उतना मतलब थोड़ा था, उनको तो अपने देश की जो मशीन है उनके लिए कच्चा माल चाहिए था, राइट। ये बात याद रखेंगे। और लॉस ऑफ लैंड, अब देखिए होता क्या था, जो बेचारा गरीब किसान है, अगर मान लें उसके नाम पे थोड़ी बहुत भूमि भी थी, अब होता क्या था कि अब वो मान लेते हैं कैश क्रॉप नहीं उगा रहा है, वो कह रहा है मेरी ज़मीन है मैं तो खेती करूंगा, मतलब फसल ऐसी उगाऊंगा जो पेट भरने के लिए होती है। परंतु कुछ ऐसा हो गया कि आ, कुछ जो प्राकृतिक आपदाएं होती हैं वो आ जाए, तो उसका होता क्या था कि वो कर नहीं पाता था जितना उसका कमिटमेंट रहता था, और ऊपर से राजनीतिक नीतियों की वजह से काफी ज्यादा कर लगाया जाता था, जो कैश क्रॉप नहीं है उसमें कोई इंसेंटिव नहीं दिया जाता था। तो अंत में थक हार कर जो गरीब किसान होता था, वो जो साहूकार होते थे उनके पास ऋण लेने चला जाता था, लोन लेने, और वो लोन इतना ज्यादा ब्याज दर पे होता था कि अंत में कहीं ना कहीं वो इतना मजबूर हो जाता था कि वो अपनी जमीन बेच देता था, राइट। तो यहीं पर हम देखेंगे लॉस ऑफ लैंड होने लगा। अब देखिए ये माइजरीज इन इंडियन फार्मर्स, अब मैंने कहा देखिए वही बात है कि लॉस हुआ, फार्मर क्या करे, अब वो किसी और की खेती में काम करेगा। वो किसान जिसके पास खुद की जमीन थी आज वो किसी और की खेती में काम कर रहा है, और उसको उसका काफी ज्यादा शोषण किया जाता था। जैसे आज के समय में आपको दिखता है जैसे लेबर एक्ट 1948 का है, जिसमें ये कहा गया है कि आठ घंटे से ज़्यादा आप किसी से काम नहीं लेंगे और अगर ज़्यादा लेंगे तो ओवर टाइम देना पड़ेगा। परंतु उस समय तो ऐसे नियम नहीं थे ना, क्योंकि सारा कंट्रोल किसके पास है? ब्रिटिशर्स के पास है। तो उन्होंने तो ऐसे कोई कानून बनाए नहीं, तो इसीलिए शोषण होता था। अब शिकायत भी करें तो किससे करें, राइट? तो ये बात याद रखेंगे। तो काफी ज्यादा जो स्थिति थी किसानों की वो दयनीय हो गई थी। चलिए, अब हमेशा मैंने कहा है कि every coin has two faces, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। तो जो यहाँ पर हम देखेंगे जो जो भी परिणाम हुए, इंपैक्ट हुआ, कुछ पॉजिटिव हुआ था इसका और कुछ नेगेटिव हुआ था। अभी तक जो मैंने आपको बताया कुछ नेगेटिव ही है, आपने देखा होगा। तो पॉजिटिव में हम देखेंगे, देखिए इसके द्वारा क्या हुआ, कुछ सोशल एक्सचेंजेस हुए और कहीं ना कहीं इसने ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी किया। डोंट वरी, इसको मैं ऐसे समझाता हूँ। देखिए क्या हुआ कि देखिए कभी भी जो ऐसा समाज होता है जहां पर जो समाज खंडित होता है, यानी कि उस समाज का डिवीजन है वो विभाजित है, किस आधार पे? धर्म के आधार पे, और धर्म भी जाति के आधार पर। तो इस तरह का जिस समाज में विभाजन होता है, अब वहां पर सरकार ऐसी नीतियां बनाती हैं जिसमें उनको काम करना है, राइट? क्योंकि पूंजीवाद में ज्यादा जो वर्चस्व होता है वो सरकार से ज्यादा एक निजी व्यक्ति का होता है, और निजी व्यक्ति को मुनाफे से मतलब होता है, उसको ये फर्क नहीं पड़ता कौन किस जाति का है या कौन किस धर्म का है। तो फिर एक ही छत में सब काम करने लगते हैं। तो कुछ समय पश्चात ये देखा जाता है कि फिर जो ये धारणाएं होती हैं, ये जो कट्टरता होती है जाति के प्रति, धर्म के प्रति, ये कम होने लग जाती है, राइट? तो ये हमने देखा कि कहीं ना कहीं फिर जो हर वर्ग का व्यक्ति है वो हर काम करने लगता है, और जब हर वर्ग का व्यक्ति हर काम करने लगता है तो उस देश की जो इकोनॉमी है वो बूस्ट होने लगती है, राइट? तो यहां पर हमें ये इसका फायदा दिखा। आगे चल के हमने देखा भी कि कुछ कुप्रथाएं गायब होने लगी, राइट? नेक्स्ट हम देखेंगे ये कहीं ना कहीं लिंक्ड हुआ ग्लोबल इकोनॉमी से। लिंक्ड मतलब इसको जोड़ा गया कैसे? देखिए होता क्या था कि ज्यादातर जो भारत का किसान था वो ज्यादा निर्भर हो गया था कि वैश्विक स्तर पे क्या चाहिए। वैश्विक स्तर मतलब जो यूरोप है उस समय, उसमें वहां पर उनको क्या डिमांड है, जो भी उनकी मांग होती थी, ब्रिटेन सरकार जो कि भारत में थी वो क्या करती थी, उस हिसाब से नीतियां बनाती थी और उस हिसाब से इंसेंटिव दे देती थी। मानते हैं यूरोप में कॉफी की डिमांड ज्यादा है, तो भारत में क्या करती थी सरकार, जो भारत की ईस्ट इंडिया सरकार थी वो क्या करती थी, वो नीतियां बनाती थी कि जो कॉफी उगाएगा उसको ज्यादा इंसेंटिव मिलेंगे, तो ज्यादातर कॉफी उगाई जाती थी। तो यानी कि जो किसान है वो लिंक हो गया था, बाध्य हो गया था किसके हिसाब से, जो वैश्विक स्तर पे मांग है, राइट। अब इससे फायदा क्या हुआ? इससे फायदा ये हुआ कि मानते हैं कल कोई दिक्कत हो जाती है भारत को, यानी कि भारत में किसी भी, जैसे ला नीनो, एल नीनो आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, उसकी वजह से मानसून ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो मानते हैं सूखा पड़ गया या अति बारिश हो जाए तब भी तो फसल के लिए नुकसान है। तो जब फसल को इतना नुकसान हो जाता है तो होता क्या है कि तो उस समय कहीं ना कहीं क्योंकि यूरोप की मांग पूरी कर रहा है भारत, राइट, तो अगर भारत वो मांग पूरी नहीं कर रहा है तो यूरोप कहीं ना कहीं मदद करता था। तो इस तरह से एक, एक हमने देखा, लिंक देखा, राइट, जो कि अच्छा है, जो आज के वर्तमान में भी आपको दिखता है। एक देश में कोई दिक्कत होती है तो दूसरा देश उसकी मदद करने चला जाता है। क्यों? क्योंकि वो आपस में लिंक होते हैं। तो यही हमें कुछ दिखा। आगे देखते हैं न्यू कॉमर्शियल क्रॉप्स, जैसे कि tea, coffee, indigo, opium, cotton, jute, ये सब जितने भी कैश क्रॉप्स होती हैं ये, ये इसको लाया गया भारत में। और आज उसी वजह से आप देख रहे होंगे कि आज भी आपको दिखता है कि इस, इन, इन, इन क्रॉप्स के आधार पे भारत की काफी अच्छी खासी इनकम है वर्ल्ड वाइड भी, ठीक है। तो ये किसके द्वारा लाई गई? ये कहीं ना कहीं इसी जो ब्रिटिश कॉलोनी थी उनके द्वारा लाई गई, राइट। जो ब्रिटिश की नीतियां थी, कैश क्रॉप को उनको ज्यादा ध्यान दिया। आज भारत की स्थिति कहीं ना कहीं कैश क्रॉप की वजह से ही जो भारत का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो कहीं ना कहीं ठीक काम कर रहा है, राइट। नेक्स्ट हम देखेंगे, आप देखिए मैंने आपको नेगेटिव भी बताया, पॉजिटिव भी बताया, राइट। और मैंने हमेशा कहा मेंस राइटिंग में आप पॉजिटिव से इस्तेमाल करना, पॉजिटिव से स्टार्टिंग करना। अब इसमें कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है कि जो ये जो न्यू फिनोमेनन, यानी कि जो ये नए सिद्धांत आपको दिख-, दिखे इंडियन एग्रीकल्चर में जो अंग्रेजों द्वारा लाए गए थे, इसने क्या किया कि कहीं ना कहीं जो अपर क्लास थी, यानी कि जो जमींदार वर्ग था, जो एक, एक ऐसा वर्ग था जो अपर था, अपर से मतलब, अ, जिसके पास ज्यादा पैसा है इकोनॉमी वाइज, उसका काफी बेनिफिट हुआ। परंतु वहीं जो इंडियन पीजेंट्स थे, क्योंकि आर्थिक आधार पे ये नीचे थे, इनका काफी शोषण हुआ। तो एक का फायदा हुआ, एक का नुकसान हुआ। जमींदारों को फायदा, किसानों का नुकसान, राइट। और मैंने ये बताया था कि कहीं ना कहीं जो टाइड है रिमोट इंटरनेशनल मार्केट, एक तरह से ये फायदा भी था, पर एक तरह से ध्यान से अगर आप देखेंगे तो नुकसान भी था, जो ये लिंक हो गया था ना, क्योंकि बाध्यता हो गई थी, अ, भारत के किसान के लिए कि यूरोप में जो भी मांगे उसे वही, वही उगाना पड़ रहा है। अब मानते हैं भारत में ज्यादा जरूरत है गेहूं की, पर यूरोप में ज्यादा मांग है कॉफी की, तो कहीं ना कहीं जितने भी भारत के किसान हैं उनको मजबूर किया जाएगा कि वो कॉफी उगाएं, क्योंकि उससे ज्यादा फायदा हो रहा है। तो इस वजह से क्या देखा गया कि कहीं ना कहीं गेहूं की कमी हो गई थी, भूखमरी फैली, राइट। तो ये भी कहीं ना कहीं नुकसान हुआ। और कहीं ना कहीं इसमें देखेंगे सबसे जो बुरा प्रभाव पड़ा है इस कॉमर्शियलाइजेशन से, वो पड़ा है भारत के किसान को, इंडियन पीजेंट्स। और किसने किया है? यूरोपियंस ने। मैंने बताया ना उस समय इस तरह के कानून भी नहीं थे, जैसे कि अभी आपको दिखता है लेबर एक्ट 1948, राइट, जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। उस समय ऐसी कोई भी कानून नहीं थे, क्योंकि कानून बनाने का अधिकार किसके पास था? ब्रिटेन के पास था। भारत का शासन तो इनके पास आ गया था, ठीक है। 1858 से तो डायरेक्ट कंट्रोल चला गया था क्वीन के पास, राइट। तो कहां से ऐसा कानून बनाएंगे, उनको तो अपने फायदे से मतलब था। This found expression in the famous Indigo revolt. अब अंत में आपने देखा, मैंने हमेशा कहा जब भी आप किसी का शोषण करेंगे और शोषण जब एक हद तक होगा उसके बाद एक क्रांति आएगी। शोषण का जो अधिकतम होता है वहां से एक शुरुआत होती है क्रांति की। तो क्रांति हुई है इंडिगो रिवोल्ट 1857 का आपने देखा होगा।
तो एक रिवोल्ट होता है क्योंकि शोषण ही इतने हद तक हो गया। तो यहाँ पर आपने देखा कंक्लूजन में हमने कहीं ना कहीं एक, एक कहीं ना कहीं बुराई को ज्यादा दिखाया है, क्योंकि यहाँ पर शोषण है। तो कंक्लूजन में हम इसको, हालांकि इसके मुनाफे और लाभ, माफ कीजिएगा, जो लाभ और नुकसान है वो मैंने दोनों आपको दिखाया, परंतु कंक्लूजन में आपने एज एन एज एन इंडियन, भारतीय होने के नाते आपने इसको शोषण की कैटेगरी में डाल देना चाहिए, राइट। ब्रिटिशर्स की कोई भी नीतियां होती हैं, चाहे वो किसी पैमाने में अच्छी भी होती हैं, पर ज़्यादातर हम क्या कहते हैं, अधिकतम हम क्या करते हैं, उसको नेगेटिव ही दिखाते हैं, क्योंकि उन्होंने हमको गुलाम बना के रखा था, एक कॉलोनी बना के रखा था, राइट। तो इसीलिए हम अंत में कंक्लूजन में क्या करते हैं, ज़्यादातर उसका एंड नेगेटिव ही करते हैं, राइट। तो ये बात याद रखेंगे। तो मुझे उम्मीद है ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अब आगे देखते हैं। देखिए, हमेशा याद रखिएगा कि आप कितने भी अच्छे आपके कॉन्सेप्ट हैं, जब तक आप किसी गाइडेंस में काम नहीं करते हैं तो आपका रिजल्ट नहीं आ पाता, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारी टीम है, आपके लिए जो Haryana सिविल सर्विसेज का जो एक प्रीमियम लेक्चर्स का कोर्स है और जो Study Meterial है वो आपको ऑलरेडी बनाकर आपको दिया जाएगा, जिसमें कि आपका समय वेस्ट ना हो, क्योंकि नोट्स बनाने में भी एक एक्सपीरियंस ये होता है। तो ये दोनों आप यानी कि प्रीमियम लेक्चर्स और जो Study Meterial है आपको दिया जाएगा केवल छह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, राइट। और यहीं पर एक जो हमारी केवल टेस्ट सीरीज है, आपको पता है आपके HCS Mains में चार पेपर आएंगे। चार पेपर मतलब एक चौथा जो पेपर है वो ऑप्शनल है, मैं अभी उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ इंग्लिश, हिंदी और आपके जीएस सेक्शन की। उसकी हमारे पास टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, दस हिंदी की, दस इंग्लिश की और पंद्रह जीएस की, यानी कि टोटल थर्टी फाइव। अब इमेजिन करिए थर्टी फाइव टेस्ट सीरीज आप लगाते हैं तो कितने क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर लेते हैं। तो उस वो आपको पड़ेगी केवल छह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। वो थर्टी फाइव जो टेस्ट सीरीज है आपको केवल कितने पड़ेगी, छह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, जिसमें आपको प्रीमियम लेक्चर्स और जो Study Meterial है वो नहीं दिया जाएगा। अब देखिए एक जो पैकेज है, जो एक बंडल पैकेज है जिसमें आपको सब कुछ दिया जा रहा है, Study Meterial दिया जा रहा है, प्रीमियम लेक्चर्स दिए जा रहे हैं और तीन के तीन आपकी टेस्ट सीरीज दी जा रही है। ये केवल आपको पड़ेगी मात्र नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे की, मात्र नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। देखिए ये तो आजकल तो आप मोबाइल भी लेते हैं वो भी महंगे आते हैं। तो आप अगर अपने एडुकेशन में इन्वेस्ट करते हैं तो बिलीव मी आगे चल के आप देखिएगा आप एक असेट बन जाते हैं। जब आप अपने एडुकेशन में इन्वेस्ट करते हैं तो आगे चल के आप असेट बनते हैं। अगर अगर आप ज़्यादा अपने ऊपर अपने पढ़ाई लिखाई में खर्च नहीं करेंगे तो आगे चल के आप एक लाइबिलिटीज बन जाएंगे। ये बात मेरी हमेशा याद रखिएगा। अब देखिए ये जो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे का पैकेज है, ये ज़्यादातर इसमें एक हम ऑफर लाए हैं जिसमें आपको केवल टेन परसेंट पे करना है। वो उनके लिए है जिनको लगता है कि भैया उनका प्री निकल भी सकता है, नहीं भी निकल सकता है, यानी कि थोड़ा दुविधा में है उस, क्योंकि हिसाब से उनके मार्क्स हैं, तो वो क्या करें, या तो वेट करें रिजल्ट का, और जिस हिसाब से आप देख रहे हैं पिटीशन फाइल हो रही है तो मुझे लग रहा है कि जो रिजल्ट आएगा प्री का वो भी डिले होगा, तो तब तक क्या करें, तैयारी ना करें ना। उनके लिए एक ऑप्शन है कि केवल उन्होंने नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन हमें पे करना है और हमारा जो बंडल वाला कोर्स है उसमें लॉगिन हो जाना है और तैयारी करते रहना है। और जिस दिन उनका मेंस में सिलेक्शन हो जाता है, जब भी रिजल्ट आता है, तब जो रिमेनिंग पेमेंट है नाइन थाउजेंड का वो हमें तब दे सकते हैं, राइट। तो देखिए इंपॉर्टेंट क्या होता है, पैसा नहीं होता, इंपॉर्टेंट होता है समय, क्योंकि समय को आप दोबारा नहीं पा सकते, राइट। तो ये ऑफर उनके लिए है। और देखिए स्टार्टिंग में आपने देखा होगा जो महक मैम है, तो आज आप देख रहे होंगे इनका पहले HCS के थ्रू एसडीएम बन गई थी, फिर उन्होंने यहाँ Goyala Classes से टेस्ट सीरीज लगाई और आज एक आईपीएस में नियुक्त है, राइट। और यहाँ पर देखिए ये आपको दिखेगा इस तरह से कॉपी चेक होती है। ये देखिए मार्क्स आप देखिए, ये जो मोहित राठी जी हैं आज इनका AEQ में सिलेक्शन हो चुका है। तो याद रखिएगा जो mains writing is a skill, ये एक स्किल होता है और स्किल के लिए आपको प्रैक्टिस चाहिए। Without practice, without repetition you can't make your skills, right. तो आपको लिखते रहना, मेंस लिखते रहना, हम तक कॉपी पहुंचानी है। और कल आपने देखा होगा एक लाइव सेशन भी हमने लिया था जिसमें आपको दिखाया किस तरह से कॉपी चेक होती है और वो आता रहेगा, डोंट वरी, राइट। तो आपने अपनी मेंस राइटिंग खूब करनी है और हमें भेजना है, राइट। तो मुझे उम्मीद है ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। तो यहीं से मैं अपना लेक्चर एंड कर रहा हूँ। जय हिंद।